दोस्तों हम थोड़े कंफ्यूजिंग वर्ड के बारे में देखेंगे कि नाइन और नो को German में क्या कहा जाता है। दोस्तों स्टार्ट करेंगे नाइन से। तो दोस्तों जैसे मैंने बोला कहा था आपको कि ई यू का प्रोनाउंसिएशन ऑय होता है, तो नाइन के लिए जो German वर्ड है वो नॉइन है। क्या है? नौ इन। नाइन का मतलब होता है दोस्तों नाइन। तो नाइन के लिए German वर्ड है दोस्तों नॉइन। नॉइन का मतलब होता है nine, no. Okay, nine. Okay, nine के लिए वर्ड है नॉइन। ओके दोस्तों, तो हम देखेंगे अ, क्या वर्ड है नो के लिए। दोस्तों बहुत कंफ्यूजिंग है दोनों वर्ड्स, नाइन और नो। तो नो के लिए वर्ड्स दोस्तों है, देखा हमने प्रोनाउंसिएशन, ई आई का प्रोनाउंसिएशन क्या होता है दोस्तों? आई। सो ये प्रोनाउंस हो गया दोस्तों, ये प्रोनाउंस हो गया ना इन। ओके दोस्तों, नो को क्या कहते हैं German में? नाइन। German में नो को क्या कहा जाता है दोस्तों? नाइन। ओके, बहुत ही अलग है। और नाइन को कहा जाता है नॉइन, नॉइन। और यहाँ पे नो को कहा जाता है नाइन। नौ ना, नौ ना। नाइन का मतलब होता है नो। अगर German में नाइन है तो वो है नो, और नॉइन है तो वो है ना, न, नौ या नाइन। ओके, तो ये कंफ्यूजिंग दूर हो इसलिए मैंने छोटा सा वीडियो बनाया है दोस्तों। ओके, तो I will stop here, thank you.